दोस्तों, ग्रोथ हमेशा दो प्रकार की होती है, नम्बर वन, एक होती है, इंक्रीमेंटल ग्रोथ, एक होती है, एक होती है, एक्सपोनेंशल ग्रोथ, एक्सपोनेंशल ग्रोथ और इंक्रीमेंटल ग्रोथ में दोस्तों, जमीन आसमान का अंतर होता है, इंक्रीमेंटल ग्र अपने किसी प्रकार का कोई उसने टिककी का काम करना शुरू किया आलू की टिककी या कोई स्टेszक्ट की उसने एक ठेली लगाई और वो टिककी आज भी उसी ही जगह पर खुली वह यह और उतने एक सब्था के अंदर आज उसकी कमाई जो है 5,000 रुपए या 6,000 रुपए हो गई है 8,000 रुपए हो गई है इससे जादा वो उपर नहीं कमा पाएगा क्योंकि वो incremental growth के उपर काम कर रहा है वो percentage में उसकी growth बढ़ रही है वो इस चीज के उपर focus कर रहा है कि उसकी जो growth है वो daily तरीके या महीने पर या साल पर जाके कितनी उसकी growth हो रही है और एक growth होती है दोस्तों आपकी exponential growth को किस तरीके से हम दर्साएंगे इसके अंदर आज मैं आपको इस चीज के उपर आपको थोड़ा सा बता देता हूं exponential growth बास्तम में होती क्या है exponential growth मतलब यह कि आज आपकी जो जो return है वो कई गुना गुना और वहाँ percentage में थे यहां हम times मतलब कितने times multiply कर रहे हैं उस income को इस तीज से दर्साता है कि exponential growth के अंदर हमारी जो income है वो multiply होती है वहाँ पर plus हो रही थी यहां पर वो multiply हो रही है हमारी income सो हमारी लिए जो effect करती है जो income जो हमारी life के अंदर changes लेक अब exponential income जो पाने का जो main जो तरीका है वो है networking business अगर आप networking business को अगर आप direct selling business को अगर आप क्रम बद तरीके से एक system के द्वारा अगर आप करते हैं तो आपके लिए इसके अंदर वो सभी सारे सपने वो सभी कुछ आप हासिल कर सकते हैं जो आप अपने जीवन में expect करते हैं रिपीट कर रहा हूं जो आप अपने जीवन में expect करते हैं आप deserve करते हैं उससे कहीं ज़्यादा आप networking business के अंदर वो सारी चीजें आप हासिल कर सकते हैं reason इसका यही है कि यह जो business काम करता है exponential growth के उपर वो एक उतारड के साथ मैं आपको समझाना चाहता हूं मान लीजिए कि एक किसान ने अपने खेत के अंदर जून के महीने में उड़त की खेती बोई और उड़त को चार महीने लगेंगे जून से चार महीने का जो समय होगा नवंबर एक्टूबर के महीने में जाके उफ़सल तयार हो जाएगी और चार महीने के बाद वो सारा का सारा जो उसका जितना भी उपज होई उसके घर पर पहुंच जाएगा यह अगले महीने की साथ तरीक को उनके account में पैसे आ जाते हैं इस महीने अगर उनके 10,000 रुपए आ रहे हैं या 20,000 रुपए आ रहे हैं तो अगली साल उनके यही पैसे इसी महीने में 22,000 रुपए होंगे या फिर 24,000 रुपए होंगे या फिर अगर उनकी काम के अंदर बहुत ज़्यादा तरक्की हुई तो उनकी जो growth है वो 30% तक हो जाती है दोस्तों ये जो growth है जो growth है इसे हम कहते हैं increment इसे लिए से कहा जाता increment क्यूंकि ये incremental growth होती है और अगर हम एक दूसरे तरीके से बात करें अगर हम एक दूसरा उधारा लें कि माल लीजिए एक किसान जिसने उड़त लगाये थे और उसके बर पचास पौधे उसको तुरंत के तुरंत रिजल्ट नहीं देने वाले हैं दोस्तों अब आम के 50 पौधे उसको result कब देंगे जब वो 4 साल पूरे हो जाएंगे क्योंकि आम का पौधा जो है वो 4 साल में तयार होता है तो वो 4 साल में ही result देगा तो यह जो किसान है जब इसके 4 साल पूरे होंगे अब वो 200 साल तक आम का पौधा खड़ा रहेगा और उसके घर में लगातार पैसों की बरसात होती रहेगी क्यूंकि इसने काम किया incremental growth के उपर नहीं इसने काम किया exponential growth के उपर दोस्तों दुनिया में जो लोग भी क्रांतिकारी परबरतन लेकर आए हैं चाहे वो Bill Gates हो चाहे वो धीरुबाई अमबानी हो चाहे वो MacDonald का मालिक हो चाहे वो IBM हो चाहे वो कोई और company हो उन्होंने exponential growth की है इसलिए वो आज दुनिया को lead कर रहे हैं वो दुनिया में top पे बैठे हुए हैं ऐसे लोगों के गिंती दुनिया के top earners में की जाती है क्योंकि उन्होंने दुनिया के अंदर वो किरांती लेकर आए वो exponential growth के उपर काम करते हैं भारत में जो लोग काम करते हैं इंडिया के जो लोगों की सोच है वो है incremental growth के उपर सोच वो सोचते हैं कि दो पैसा कैसे बचा है black money में कैसे transaction करें bank से बहार रहके कैसे transaction कर लें वो अपने main खाता जो current account है उससे कैसे बचा है आधार से link ना करें खाते को पकड़े जाएंगे pen card से link ना करें वो इन चीजों के उपर ध्यान लगाते रहते हैं पड़ लेकिन बभार का जो व्यापारी है बहार का जो बिजिसमेन है जो entrepreneur बहार के हैं चाहे वो थोड़ा कमाते हैं लेकिन वो volume पर खेलते हैं बॉलियों पर खेल के कमाते हैं और वो लीड कर जाते हैं इसलिए दुनिया में वो सारे लोग जिनकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी होती है और जो बड़ी कंप्री जिनकी क्वालिटी अच्छी नहीं भी होती है वो लोग ज़्यादा कमारे होते हैं जिनकी क्वाल फॉर्मूले के उपर काम कर रहे हैं फर्क सिर्फ इतना सा है दोस्तों इसके अलाबा कुछ भी नहीं है सिर्फ इसको ध्यान से समझ लीजिए फर्क सिर्फ इतना सा है कि आप काम करेंगे incremental growth के उपर तो आपका सालाना increment होगा अगर आप काम करेंगे exponential growth के उपर तो महीने दर महीने आपकी जो income है वो multiply होगी सुरू में sustain करने के लिए आपको कुछ समय जरूर लगेगा लेकिन जिस समय आप exponential growth के चार्ट पर बढ़ने सुरू हो जाते हैं उस समय दुनिया की कोई ताकत नहीं है जो आपको रोक सके दोस्तों सो मेरा आपसे सिर्फ यही कहना है कि अगर आपने दुनिया में अपने आपको साबित करना है तो आप काम करें exponential growth के उपर और इसमें direct selling का जो business है बहुत कम पैसा लगा के आप इस business को शुरूआत कर सकते हैं इसमें बहुत जादा पैसे की जरूरत नहीं होती है जरूरत होती है तो सिर्फ आपके जजबे की आपकी intention की अपके attitude की और आपकी energy की जरूरत होती है आपके time की जरूरत होती है बाकी सब कुछ तो इसमें धरोहरा आपको एक साथ ही मिलती है जो आपके appliance है आपको इतना help करते हैं कि आपको इस level तक लेकर जाते हैं कि आप वो सब कुछ हास बहुत अच्छा लगेगा और अगर अभी तक आपने इस वीडियो को like नहीं किया है और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो भी ठीक बात नहीं है मेरे साब से क्योंकि मुझे motivation मिलता है आपके like करने से तो आप वीडियो को like करिए share करिए और दोस्तों और अगर वीड करके मुझे जरूर बता है thank you so much for your wonderful time